हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आपको अपने YouTube channel KSfurnitureideas के एक और वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे दोस्तों इस एक अलग से wardrobe के डिज़ाइन के बारे में, जो कि आप देख रहे हैं ये टी पट्टी द्वारा बना हुआ डिज़ाइन है। इसके laminate के बारे में बात करेंगे दोस्तों, साथ ही साथ इसके प्लाई के बारे में भी बात करेंगे, सब कुछ बात करेंगे, तो वीडियो में आप बने रहें और इसका डायमेंशन भी बताएंगे, साथ ही साथ लॉफ्ट में कौन सा कलर रहेगा वो सब भी बताएंगे दोस्तों। एक छोटा सा wardrobe बनाने के लिए एक छोटे से रूम में किस तरह का डिज़ाइन करना चाहिए ये सब भी इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसके विड्थ के बारे में जान लेते हैं, जो कि इसका विड्थ है दोस्तों six feet, six feet two inches है। अब इसके जो है लॉफ्ट की बात की जाए दोस्तों तो ये ट्वेंटी टू इंचेस का है दोस्तों। ये जो लॉफ्ट है इसका ये ट्वेंटी टू इंचेस है। नीचे से यदि देखेंगे wardrobe तो हमारा wardrobe है सेवन फीट टू इंचेस है दोस्तों। नीचे से जो wardrobe टॉप का लेवल है उसका सेवन फीट टू इंचेस है। अब इसके अलावा दोस्तों इसमें एक चीज़ और है, जैसे कि ये हमारा जो है साइड का डीप हो गया, तो कुछ लोग जो है साइड के डीप में जगह के हिसाब से बनाते हैं, तो यहाँ हमारा बहुत सारा जगह था इसलिए हमने इसको दो फीट बनवाया है। चूँकि ये स्लाइडिंग है दोस्तों तो चार इंच स्लाइडिंग ट्रैक के लिए चला जाता है, तो जो अंदर जगह बचेगा वो करीब करीब बीस इंच या उन्नीस इंच बचता है, क्योंकि ड्रावर्स का लॉक भी लगाना रहता है। अब ये बाहर का लुक देखेंगे दोस्तों, आउटर लुक, तो डेढ़ इंच की जो ये पट्टी है हमने चैनल कवर करने के लिए तीन तरफ से बहुत अच्छा है लुक में लिया है। और ये दोस्तों सब सॉफ्ट क्लोजिंग है, इबको का सॉफ्ट क्लोजिंग है, फिफ्टी प्लस ट्रैक का इसका नाम है। यदि आप देखें तो इसको लगवा सकते हैं। इसके हैंडल की बात करें दोस्तों तो हैंडल हमने टेन इंचेस का लगाया है, जो कि बहुत ही प्यारा है, स्मूथ है, गोल्डन कलर का है, एंटिक गोल्डन है दोस्तों, इसको पूरा गोल्डन नहीं बोलेंगे। और इसको मैंने पतला साइज वाला लिया, इसमें बहुत सारा साइज आता है, जो कि पतला वाला लिया है। ये एक्चुअली दो, दो डोर का wardrobe है, जिसमें दो पार्ट में इन साइड का मेजरमेंट भी हम आपको बताएंगे, क्योंकि एक डोर जो खुलेगा वो अलग-अलग पार्ट को डिवाइड करता हुआ नजर आएगा, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। इस पार्ट को हमने जो है रखा हुआ है फोल्डिंग, नीचे ड्रावर्स हैं सिक्स इंच के, इसको देखेंगे तो ये सिक्स इंच का हमारा ड्रावर है, टेलीस्कोपिक चैनल पे है, जो कि सॉफ्ट क्लोजिंग है, बिल्कुल स्मूथ है, एकदम अच्छा सा। यहाँ आप जो है कुछ ऐसे देखेंगे इसको तो यहाँ पे हमारा एक लाइट है दोस्तों, लाइट प्रोफाइल लाइट, जैसे कि डोर सेंसर पे लगा है, जो कि दूसरे तरफ है। सबसे पहले ऊपर मेजरमेंट की बात की जाए दोस्तों तो टेन इंचेस है। उसके बाद ऐसे देखेंगे तो ये हमारा एटीन इंचेस है दोस्तों। यहाँ से देखेंगे दोस्तों जो कि ये तीस इंच का है। उसके बाद यहाँ मैंने एक फोल्डिंग सेल्फ लगाया हुआ है। यहाँ से देखेंगे तो ये फिफ्टीन इंच है, ऊपर भी फिफ्टीन इंच है। और ड्रावर की हाइट की बात की जाए दोस्तों तो एक सिक्स इंच का हमने ड्रावर्स लगाया जो कि दो ड्रावर लगाया हुआ है और इसमें लॉक भी है। उसके नीचे देखेंगे दोस्तों तो एक बड़ा और एक छोटा हमने रखा हुआ फोल्डिंग सेल्फ। नीचे वाला देखेंगे तो सिक्सटीन इंच पे है, उसके ऊपर देखेंगे तो ये ट्वेल्व इंच है। इस तरह से मैंने दोस्तों इस पार्ट को बनाया हुआ है और इन साइड ये जो है हमारा प्रोफाइल लाइट है जो कि सेंसर द्वारा काम करता है। जैसे कि देखिए ये डोर हम खींच रहे हैं तो तुरंत तो लाइट ऑन हो जाएगी। यहाँ भी सेंसर है दोस्तों, लेकिन कुछ कारण से थोड़ा चल नहीं रहा है या तो कनेक्शन नहीं हुआ है इसलिए वो चल नहीं रहा है। ये भी है, अब उसको आप खींचेंगे तो ऑटोमेटिकली वो जो है लाइट आ जाएगा उसमें। यदि आप डोर को बंद करेंगे तो वो क्लोज हो जाएगा। ये दोस्तों लेटेस्ट डिजाइन में है। दूसरे तरफ देखेंगे दोस्तों तो यहाँ हमारा हैंगर नहीं है ऊपर की तरफ, यहाँ हमने एक फोल्डिंग सेल्फ लिया हुआ है और यहाँ तीन गाले किए हुए हैं जो कि जिसका मेजरमेंट हम आपको बताएंगे। और यहाँ पे जो है जैसे कोट शेरवानी वगैरह हैंग करना रहता है तो यहाँ पे जो है हम लोगों ने इसको एक बड़ा सा जो है अपना फोर्टी, फोर्टी इंच का दे के इसको जो है बना दिया स्पेस का। ऊपर की स्पेस की बात की जाए तो दोस्तों फोर्टीन, फोर्टीन इंच का हमारा तीन स्पेस है। तो इस तरह से कुछ हमने बनाया हुआ है। जैसे आप डोर को क्लोज करेंगे तुरंत लाइट ऑफ हो जाएगी। अब रह गई बात दोस्तों पट्टी की, तो पट्टी में बहुत सारे कलर आते हैं। टी पट्टी के गोल्डन ब्राउन आता है, तमाम आता है और इसमें जो है थिकनेस भी बहुत सारा साइज का आता है, लेकिन बहुत ज़्यादा आप मोटा लेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए एट एम एम काफ़ी है। इसका क्रॉस करने के लिए यहाँ से दोस्तों ट्वेंटी सिक्स इंच पे हमने लिया हुआ है और नीचे भी देखेंगे तो यहाँ से भी मैंने ट्वेंटी सिक्स इंचेस लिया है। उसके बाद मैंने एक ग्रू करके इसको बैठा दिया है। और यहाँ से इसकी बात की जाए दोस्तों तो ये टेन इंचेस पे है और सेम दोस्तों ये भी टेन इंचेस पे है और वो कॉर्नर को खींच दिया है। तो इस तरह से हमारा ये बन गया डिजाइन जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है। सेम पैटर्न को हमने दोनों डोर्स में जो है अप्लाई किया हुआ है। लुक तो आपके सामने है पूरा दोस्तों। ये जो है हमारा लॉफ्ट है, ये देखेंगे तो चार इंच का हैंडल है। यहाँ भी सॉफ्ट क्लोजिंग हिंजेस का प्रयोग हुआ है। सब दोस्तों इसका हिंज जो है हिटिच का हिंजेस प्रयोग हुआ है। इसका जो रिफ्लेक्शन दोस्तों आ रहा है क्योंकि ये S S H G laminate है, सुपरलेटिव हाई ग्लोसी। और यहाँ दोस्तों जगह न रहने की वजह से थोड़ा यहाँ हमने जो है फोल्डिंग टेबल का इस्तेमाल किया हुआ है जो कि आप ये देख रहे हैं। ये भी दोस्तों फोल्डिंग टेबल का हमारा जो फिटिंग है ये भी इबको का है। और इसके विड्थ की बात की जाए दोस्तों तो ये थ्री फीट का है और डीप की बात की जाए दोस्तों तो ये हमारा है एटीन इंचेस। और ये दोस्तों हमारा जो है आप जो देख रहे हैं फिटिंग इबको का है दोस्तों, फोल्डिंग टेबल के लिए आता है। इसकी वेट कैपेसिटी थर्टी के जीज तक है दोस्तों, थर्टी के जी तक आप इस पर मैक्सिमम रख सकते हैं।
और इसके ऊपर दोस्तों हमने बुक सेल्फ रखा हुआ है, जो कि सब दोस्तों एच डी कलर का ही laminate लगा है। आप ये देखेंगे तो डायमंड शेप में हमने जो है इस नॉब्स को लगाया है, जो कि ये भी सॉफ्ट क्लोजिंग है। बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों देखने में। आपको कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताएँ। यहाँ स्टोरेज मैंने कुछ खड़ा बुक रखने के लिए किया हुआ है। इसका हाइट देखेंगे दोस्तों तो ये सिक्सटीन इंच है। ऐसे देखेंगे तो ये हमारा सिक्सटीन इंच है और ये भी सिक्सटीन इंच है और अगला डोर भी सिक्सटीन इंच है। मतलब कुल मिला के हमारा चार फीट का दोस्तों ऐसे बना है और इसका हाइट सिक्सटीन इंच है। कुछ इस तरह से हमने बनाया। इसको ज़्यादा डीप आप नहीं ले सकते क्योंकि ओवरहेड स्टोरेज है, इसलिए इसका जो है हमने डीप एक फीट के अंदर ही रखा है। तो किस तरह कुछ इस तरह से हमने इसको बनाया हुआ है। अब इसी में दोस्तों जो है हेडबोर्ड के साइड जो आने वाला एक wardrobe है, इसको देख लेते हैं। कुछ इस तरह से हमने डिजाइन किया हुआ है, जो कि दो कलर के कॉम्बिनेशन में बनाया हुआ है। और इसके हैंडल की बात की जाए दोस्तों तो हैंडल हमारा ट्वेंटी इंच का लगा है, सॉरी ट्वेंटी टू इंच का हैंडल लगा है। और विड्थ की यहाँ जो है हमारा बेड आ जाएगा यहाँ पे। और इसके जो है डीप की बात की जाए दोस्तों तो ये डीप हमारा एटीन इंच डीप का हमने बनाया हुआ है। यहाँ भी हमने सेंसर वाला लाइट प्रयोग किया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। कपड़े वगैरह निकालने में जो है थोड़ा सा मदद करता है, क्योंकि अंदर लाइट आ जाता है तो देखने में उसका लुक भी बढ़ जाता है और थोड़ा इजी हो जाता है सब कुछ निकालने में। कुछ इस तरह इसमें ऊपर नीचे दो सेल्फ फिक्स करके बाकी जो है दो मैंने फोल्डिंग लगा दिया हुआ है और एक हैंगर रॉड भी लगा दिया हुआ है, ताकि इसमें बड़े छोटे सामान आप आराम से रख सकें। तो कैसा लगा हमारा आज का वीडियो, इस रूम का डिज़ाइन कमेंट में ज़रूर बताएं।